महाजन के मुह से वही सारी व्यथा जो महापुरुष भाई गोपाल जी ने बताई थी सुनकर सब की नजरे जुक गई भाई गोपाल जी कहने लगे तेरा नोकर सुखमणी साहिब जी पढ़ने के फलसब रूप सीधा सवर्ग को गया है इसका जन्म मरन समाप्त हो गया है भाई गोपाल जी ने सारी संगत को सुखमणी साहिब जी की महिमा बता कर नित्या का कम से कम एक पाठ अवश्य करने की ताकीद दी शिरी गुरू औरजुन देव जी ने महाप्रोपकार करके यह पवित्र वानी कल यूगी जीवों के कल्यान हेतू रची है सुखमणी साहिब जी की वानी से जो प्रेम करे गुरू उसका जन्म मरन तो समाप्त करता ही है एक अन्य कितने बड़ी बक्षिश की इससे पित्रों का भी उद्धार हो जाता है पित्र कहते हैं घर के वह बड़े पूर्वज जो पहले ही धर्ती से जा चुके हैं यदि उनके प्रती सुख मनी साहिब जी की वानी का पाठ किया जाए तो निरंग कार को इन जीवों की आत्मा का भी कल्यान करना पड़ता है चाहे वह पित्रों ने सव्यम अपने जीवन में नामना भी जपा हो कुछ लोग अपने पित्रों के उधार हे तू किसी यजमान को बुलाकर भोजन करवाते हैं लंगर करवाते हैं यह कुछ सीमा तक अच्छी बात है लेकिन इससे पूरी प्राप्ती नहीं यदि वानी के परवह चलाकर अरदास की जाए तो पढ़ी वानी के कारण निरंकार को पित्रों का उधार करना पड़ेगा यह दास कोई खुद से नहीं कह रहा गुरू गरंथ साहिब जी की वानी इस बात की साक्षी है जिस सिमरत सब किल बिखनास है पित्री होई उधारो सो हर हर तुम्हें सद ही जा पह जाका अंत ना पारो दृड़ बात है यकीन वाली घर में से कोई एक भी बंदगी वाला शरीर हो वानी से प्रेम करने वाला हो उसके कारण उसकी 21 कुलें तर जाती है बाबा नंद सिंग जी वचन करते थे 21 कुलें कोंसी साथ ननिहाल की साथ पित्र की और साथ ससुराल की शायद कुछ लोगों के मन में यह आशंका उत्पन हो गई हो कि एक के कारण 21 कुलें कैसे तर सकती है गुरु गोबिंद सिंग जी के समय की इतिहासिक साखी भी इस बात की साक्षी है दसन पातशाह गुरु गोबिंद सिंग जी ने जब भाई सेदा जो नाव चलाने का कार्य करता था उसकी प्रेम भरी पुकारे सुनकर भाई दिया सिंग वा अपने कुछ अन्य सिंगों के साथ उसकी भावना पूरी करने के लिए उसे दर्शन दिये उसकी नाव में अपने सिंगों सहित बैठ गए और कहा हमें दूसरे किनारे ले चल भाई सेंदा प्रेम में भीगा जब नाव को लेकर दूसरे किनारे पहुचा तो गुरु जी ने मोहरों की थैली उसे देनी चाही लेकिन भाई सेंदे ने बिंती की हे सचे पाश्चाह यह मोहरों की थैली मुझे नहीं चाहिए सात्गुरु जी कहते फिर क्या इच्छा है भाई सेंदा कहने लगा मेरा आपका धंदा एक समान है उसकी यह बात सुनकर सिंग बड़े हेरान हुए कि यह किस तरह की घटिया वचन कर रहा है परन्तु भाई सेंदा प्रेम में भीगा कहने लगा हे सात्गुरु जी मैं लोगों को नाव में बिठा कर जल के सागर में एक किनारे से दूसरे किनारे पहुचाता हूँ और आप इस भव सागर से लोगों की नाव किनारे लगाते हूँ जैसे मैंने आपको इस नाव में बिठा कर इस सागर से पार करवाया है एक किनारे से दूसरे किनारे पहुचाया है आप मेरी जीवन की नईया दूसरे किनारे लगा दो मेरा भव सागर से उधार कर दो गुरू जी उसके यह प्रेम भरे वचन सुनकर बड़े परसन हुए और भाई दिया सिंग को कहा गिंती करो कि नाव में कितने सिंग हैं भाई दिया सिंग ने गिंती करके बताया पातशाह मुझे सहित 21 है साथ गुरू जी कहने लगे हे प्यारे तूने हमारे 21 सिंगों को नाव में बिठा कर दूसरे किनारे लगाया है मैंने एक तुझे क्या पार करना है तेरी 21 को लेतार दूंगा यदि प्राचिन इतिहास की और ध्यान दें तो एक पहलाद जी थे जिन्होंने सूर्ती लगाई भगवान जी के चरणों से जब भगवान जी परगट हुए थे खंबे में से नरसिह अवतार का रूप धारन करके हिरन कश्यप को समाप्त करने के लिए तो भक्त पहलाद जी ने भगवान जी से कहा था है भगवान जी चाहे इसने मुझे बहुत कस्ट दिये पहाडी से धक देला अगनी में जलाने की कोशिश की गरम खंबे से आलिंगन करने के लिए कहा पर है तो मेरा पिता ही कहीं यह नर्क में न जाए इसकी मुक्ती कर देना भगवान जी कहने लगे यह पहलाद तू एक अपने पिता की मुक्ती करने के लिए कह रहा है तेरी तो 21 कुलों की मु सुखमानी साहिब जी की वाणी से प्रेम करने वाला केवल सवयम ही नहीं पार होता अपितू यदि गुरु किरपा के घर में आ जाएं तो उसका परिवार उसकी 21 कुलें भी पार हो सकती है सुखमानी साहिब जी की वानी पढ़ने से जहां लोक के सुख मिलते हैं वहां साथ ही परलोक की देने भी मिलती हैं कई देवी देवता लोक के सुख दे सकते हैं परन्तु जब भविश्य सवारने की बात आती है मुक्ती की बात आती है तो वह कहते हैं यह हमारे वश में नहीं परन्तु सुखमनी साहिब जी की वानी दोनों सुख देती है लोग के भी परलोग के भी सुखमनी साहिब जी की वानी की चोथी महांता शिरी सुखमनी साहिब जी की वानी जनम मरन के बंधन भी समाप्त करती है चोथा शिरी सुखमनी साहिब जी की वानी का एक पाठ प्रते दिन करने से जनम मरन के बंधन भी समाप्त हो जाते हैं हमारा यह पर्यास तो ही सफल होगा यदि आप जी का गुरू साहिब जी की किरफा से कम से कम एक पाठ का नियम अवश्य बन जाए